जहें दोस्त आज हम लोग बात करेंगे कारगिल यूद की जिसमें हमारे देश के चार सो निनाबे सैनिक सहीद हो गए थे जिसमें नबे जो सैनिक थे केवल यादो समास से विलॉग करते थे इसके अलावा आपको बता दें इसमें कई ऐसे महाँ वीर हुए जिनोंने अपने जीवन को दाओं पे लगा दिया भारत मा की लाज बचाने के लिए कारगिल को छुडाने के लिए वो दिन जब पाकिस्तान ने भारत वासियों से गद्दारी किया था और कारगिल पे एक तप्जा कर लिया हमारे देश के महान अनेको सैनिक जिन में 499 सैनिक सहीद हो गए थे उन्होंने कारगिल को छुडाने के लिए आखरी दम तक आखरी सास तक लड़े जिनकी इज़्जत करना हमारा परम कर तब्दे मत्ता है जिसमें 90 किवल यादो समाज से रहने वाले थे आज हर एक समाज का रेजमेंट इस्तापित है मैं किसी जात भी से इसकी बात नहीं करता हूँ लेकिन कहीं ना कहीं अगर बात और विचार आता है तो दर्द होता है कि आज तक आईर रेजमेंट की स्तापना क्यों नहीं की गई अभी तक आहिर समाच जो की अनेकों युदों में चाइना युदों चाहें कारगिली युदों उसमें सहीध होते रहें लेकिन आज तक आई रिजमेंट की इस्तापना नहीं की आज वो दिन आ गया है कि राई रिजमेंट की इस्तापना करनी पड़ेगी